Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज के वीडियो में विभिन्न खेलों के नेट एंड उसके रैकेट की मेजरमेंट एंड मध्यवृत्त का अर्धव्यास एंड खिलाड़ियों के टी शर्ट पे पड़ी number and penalty spot and खेलों के कार्ड, इसके बारे में बात करूंगी जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी competitive exam TGT, PGT, KVS, NVS, CLT का प्रिपरेशन कर रहे हैं किसी भी स्टेट की, तो सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे MCQ previous year question series दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं आज के टॉपिक के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे खेलों के नेट यानी रैकेट के बारे में, नेट और रैकेट के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे hockey. Hockey में जो नेट होता है गोल पोस्ट में, उसकी लंबाई चौड़ाई होती है चार दशमलव पाँच गुणे चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर। एंड volleyball में जो नेट होता है उसकी जो ऊंचाई होती है पुरुषों के लिए दो दशमलव चार तीन मीटर एंड महिलाओं के लिए दो दशमलव दो चार मीटर होता है एंड चौड़ाई एक मीटर होता है एंड नेट की लंबाई नौ दशमलव पाँच जीरो से दस सेंटीमीटर होता है। एंड जो नेट पर ऊपरी पट्टी लगी होती है चौड़ी, वो सात सेंटीमीटर और निचली पट्टी पाँच सेंटीमीटर और किनारे की पट्टी भी पाँच सेंटीमीटर होती है। और volleyball में एक एंटीना होता है जिसे फ्लेक्सिबल रोड भी बोला जाता है, वो एक दशमलव आठ जीरो मीटर यानी कि एक सौ अस्सी सेंटीमीटर लंबा होता है, जिसमें से एक मीटर नेट में होता है और अस्सी सेंटीमीटर ऊपर नेट के ऊपर होता है और वह अस्सी सेंटीमीटर ऊपर लाल व सफ़ेद, दस सेंटीमीटर लाल और दस सेंटीमीटर सफ़ेद रंग का होता है। और नेट के खाने का आकार दस गुणे दस सेंटीमीटर होता है, यानी कुल एक हज़ार खाने होते हैं। अब बात करते हैं badminton की। Badminton में नेट जो होता है उसकी लंबाई बीस फीट होता है एंड चौड़ाई दो फीट छः इंच होता है, यानी छिहत्तर सेंटीमीटर। एंड कोर्ट के किनारे पर नेट की ऊपरी सिरों की ऊंचाई पाँच फीट एक इंच यानी एक दशमलव पाँच पाँच मीटर होता है तथा मध्य में पाँच फीट यानी एक दशमलव पाँच दो पाँच मीटर ऊंचाई होता है।
एंड दोस्तों badminton के ग्राउंड की लंबाई चौड़ाई एकल के लिए चौवालीस गुणे सत्रह फीट, युगल के लिए चौवालीस गुणे बीस फीट होता है। एंड badminton की रैकेट की लंबाई जो है वह छियासठ से अड़सठ सेंटीमीटर होता है एंड चौड़ाई तेईस सेंटीमीटर। एंड रैकेट के तार क्षेत्र का लंबाई चौड़ाई अट्ठाईस गुणे बाईस सेंटीमीटर। एंड शटल कॉक जो होता है जिसे, जिसकी लंबाई जो होती है वो बासठ से सत्तर एम एम यानी छः से सात सेंटीमीटर होता है, जिसकी शटल की ऊपरी सिरों का व्यास अंठावन से अड़सठ एम एम एंड आधार का व्यास पच्चीस से अट्ठाईस एम एम होता है। नेक्स्ट है Table tennis. Table tennis के नेट की लंबाई छः फीट होता है, चौड़ाई छः इंच होता है यानी पंद्रह दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर।
एंड नेट दोनों तरफ से साइड लाइन से छः छः इंच बाहर निकला रहता है, ठीक है, छः छः इंच बाहर निकला रहता है।
नेक्स्ट है tennis यानी लॉन tennis. इसमें नेट की ऊंचाई तीन फीट होती है यानी कि दशमलव नौ एक चार मीटर और खंभों के साथ नेट की ऊंचाई एकल युगल दोनों के लिए तीन दशमलव पाँच फीट यानी एक दशमलव जीरो सात मीटर। एंड रैकेट, tennis में रैकेट की लंबाई उनतीस इंच यानी तिहत्तर दशमलव छः छः सेंटीमीटर एंड चौड़ाई बारह दशमलव पाँच इंच यानी इकतीस दशमलव सात पाँच सेंटीमीटर। एंड दोस्तों अब बात करेंगे खिलाड़ियों के टी शर्ट पे पड़ी नंबर, जिसका पूछा जाता है बार बार, उसी का मैं बताऊंगी। जैसे कि volleyball में जो टी शर्ट पे पड़ी नंबर होती है बार बार पूछा जाता है, तो इसकी छाती पर इसकी लंबाई चौड़ाई होती है नंबर की पंद्रह गुणे दस सेंटीमीटर एंड पीठ पर बीस गुणे दस सेंटीमीटर होता है। एंड basketball, basketball में जर्सी का नंबर चार से पंद्रह तक होते हैं, जिसमें से पीछे का नंबर बीस गुणे दो सेंटीमीटर और आगे का दस गुणे दो सेंटीमीटर, ठीक है। एंड नेक्स्ट है खो खो। खो खो में भी एक से बारह तक जर्सी का नंबर होते हैं, आगे दस गुणे दो एंड पीछे बीस गुणे दो सेंटीमीटर होता है। एंड दोस्तों football और basketball के मध्य वृत्त का अर्धव्यास बार बार पूछा जाता है, तो football में मध्य वृत्त का अर्धव्यास दस गज यानी नौ दशमलव एक पाँच मीटर होता है, ठीक है। अब basketball में एक दशमलव आठ जीरो मीटर होता है, ठीक है, मध्य वृत्त का अर्धव्यास। अब बात कर लेते हैं दोस्तों पेनाल्टी स्पॉट की। किसका किसका पेनाल्टी स्पॉट बार बार पूछा जाता है। गोल रेखा के मध्य से दूरी, जैसे कि दोस्तों football, football में जैसे कि पेनाल्टी स्पॉट बारह गज की दूरी पर गोल रेखा से होता है, यानी बारह गज यानी ग्यारह मीटर।
एंड hockey में पेनाल्टी स्पॉट सात गज की दूरी पर होता है, जिसका व्यास छः इंच होता है। एंड हैंडबॉल सात मीटर की दूरी पर पेनाल्टी स्पॉट होता है, यानी गोल की और गोलकीपर रेखा से चार मीटर दूर होता है गोल पोस्ट। गोलकीपर रेखा चार मीटर दूर गोल पोस्ट से दूरी होता है। पोलो में दस गज दूर होता है पेनाल्टी स्पॉट। एंड दोस्तों खेलों के कार्ड जैसे hockey and handball and football का पूछा जाता है। जैसे कि hockey में तीन कार्ड दिखाए जाते हैं, green, yellow and red. Green दो मिनट, ग्रीन कार्ड दिखाए जाने पर दो मिनट के लिए बाहर कुर्सी पर बैठा दिया जाता है और येलो कार्ड दिखाने पर पाँच मिनट के लिए बाहर कुर्सी पर बैठा दिया जाता है एंड रेड कार्ड दिखाने पर गेम से बाहर कर दिया जाता है। एंड हैंडबॉल जो होता है उसमें पीला और लाल कार्ड दिखाया जाता है, पीला चेतावनी के लिए एंड लाल खेल से बाहर, ठीक है, कर दिया जाता है, जिसमें टीम छह खिलाड़ी से ही खेलेगी। एंड football में भी दोस्तों पीला और लाल दो ही कार्ड दिखाए जाते हैं, पीला चेतावनी के लिए, लाल खेल से बाहर करने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो जो आपके लिए हेल्पफुल होगा, क्योंकि इस टॉपिक से बार बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और एक जगह न मिलने पर कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैंने इसको एक जगह पे बताया। तो दोस्तों I hope कि आपको समझ में आया होगा। एंड दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो को आप अपडेट आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।